इसमें पावर सप्लाई है जो मेरे यूटूब सब्सक्राइबर ने रिपेयर होने के लिए वरना प्रेंट फेक्टरी वैंगलूरू से भेजा है इन्होंने रिपेयर होने के लिए तो एक पूरा वीडियो देखिए तो इसमें हम देखेंगे कि कौन सा मोडल है और सप्लाई में प्रोब्लम क्या है और हमारे चैनल पर आप नए हैं अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें क्योंकि बहुत सारी रिपेयरिंग के वीडि या मोनीटर की और पावर सप्लाई और लपटापौं की और नियूंटर ile मोनीटर और ने मोनीटर कर सकते हैं तो सब्सक्राइब ने भेजा है रिपेयर करने के लिए और अगर को कोई इसा भी पार्ट चीए या पावर सप्लाई कोई सी भी चीए LED LCD मोनिटर की या आपका डिश्टॉप का कोई ब्रैंडड़ पावर सप्लाई HP Dell लिनो तो आप मैं नमबर दिया हुआ है मैंने उस पर आप वाट्सप कर सकते हैं तो चलिए अगर आपके पास इस टाइप की प्रोब्लम आए तो आप उको मेरे पास भेजना ना पड़े आप पुदी इसको इसली सॉल्व कर पाएं तो इसलिए पूरा लाश्ट टक वीडियो देखिए मैं भी आप को समझाएगा और आप कर पाएंगे तो यह देखिए यह पैक करके इन्होंने भेजा है ठीक तरा से यह देखिए तो इसमें एक पावर सप्लाई है तो इसको हम रिपेर करेंगे देखिए इसका फैन भी इन्होंने खौल रखा है देखिए इसको खौलने की जरूरत नहीं पड़ती है तो हम कस देते हैं तो अब हम इसको ओपन करेंगे क्योंकि अब यह इसके पावर हम लगा नहीं सकते जैसे कि मैं सारे वीडियो में बताता हूँ अगर टेमपर्ड आता है खुला हुआ आता है तो हम डायट पावर नहीं लगाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि यह सब इसको पहले से खुला हुआ है क्योंकि खोल के चेक किया होगा यह हो सकता है कोई रिपेर करने की कोशिस करी होगी तो कुछ अंदर लूज होगा या शोल्डिंग सही से नहीं किया होगा तो थोड़ा बोद रिपेर करने का चांस होगा तो वह भी short हो जाएगा तो हम करनी पाएंगे फिर तो इसलिए पहले हम physical check कर लेंगे कि कहीं कुछ ऐसा तो नहीं तो उसके बाद फिर हम power लगा कर चेक करेंगे अगर fresh होता ऐसा लगता कि कहीं open नहीं है तो हम power लगा कर एक बार देख लेतें तो यह देखिए यह है power supply और इसको हम एक बार physically देख लेंगे अंदर से भी I think कोई page नहीं लगा है यह देखिए यह देखिए कुछ भी नहीं लगा है तो इन्होंने कुछ वैसे करा तो नहीं है repair बस खोल के चेकी किया है मुझे लग रहा है और इसमें physically कुछ हमें दिखने रहा है खराब कोई component burn या कुछ ऐसा capacitor कोई फूला हुआ तो हमें multimeter से चेक करना पड़ेगा कि इसमें problem है कहाँ पर तो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं कि exact problem है कहाँ पर इसमें तो यहां पर देखिए physical तो कुछ नहीं दिख रहा है कोई component burn या कहीं कुछ जला हुआ तो अब हम power लगा कर चेक कर सकते हैं तो अब सबसे पहले यहां output में चेक कर लेते हैं फाइब बोल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है अगर फाइब बोल्ट यहां पर आ रहा होगा तो देखिए फिर output में problem होगा अगर SMPS नहीं चल रहा होगा अगर फाइब बोल्ट नहीं आ रहा होगा तो maximum chance होता है कि input में problem हो तो यहां पर देखिए फाइब बोल्ट नहीं आ रहा है यह देखिए फाइब बोल्ट बिल्कुल नहीं मिल रहा है एक green और black एक ground कर लेंगे black से और green में चेक करेंगे फाइब बोल्ट नहीं आ रहा है अब फाइब बोल्ट नहीं आ रहा है तो अब दूसरा इस टिप क्या करेंगे यहां high बोल्ट आता है main filter capacitor पर यहां लगा हुआ है तो यहां चेक कर लेंगे यह देखिए यहां भी नहीं आ रहा है तो इसका क्या मतलब है अभी fuse हमारा खराब है यूँकि अगर fuse सही होता यहां तक voltage जरूर आता तो यह देखिए यहां नहीं आ रहा है voltage तो अब हम fuse चेक करेंगे तो यह है हमारा चेक करने का तरीका इधर देखिए यह अप्टो कपलर लगा हुआ है इसके इस साइड में इनपुट है इधर आउटपुट है तो अभी इनपुट में ही यहाँ फिल्टर पर भी बॉल्टेज नहीं मिल रहा है तो अभी हम फ्यूज से चेक करेंगे हो सकता है कि इसमें शोटिंग हो क्योंकि फ्यूज खराब होगा इसका नहीं तो हमें यहाँ पर फिल्टर पर वोल्टेज मिलता तो चलिए देखते हैं फ्यूज कहां लगा होगा तो फ्यूज देखिए आगर आपको सर्च करना है क्योंकि छोटे वाले भी फ्यूज आते है तो यह देखिए, यहां से हम AC देते हैं, तो यह दो wire है, और इसमें एक card लगा हुआ है, तो fuse यहीं पे लगा है, यह देखिए, यहां पर छोटा सा fuse लगा है, यह वाला fuse है, देखिए, यह आपको दिख रहा होगा, यह fuse है, ब्लैक कलर का, यह fuse है, यह आपका व्री डाइवो फिल्टर का विष्टर है, इधर यह सारा input का TNY IC है, यह भी maximum खराब होता है, मैं आपको बताता हूँ, वीडियो में, यह वाली, तो यह है, तो सबसे पहले हम fuse चेक कर लेते हैं, यहां पर, कि fuse सही है, यह खराब है, यहां पर fuse चेक कर लेंगे, तो मीटर को continuity पर कर लेंगे continuity के बाद हम fuse चेक कर लेंगे, तो यहां पर देखिए, अभी continuity नहीं आ रहा है fuse पर, तो इसका मतलब fuse ओपन है, अब आगे, अभी fuse नहीं लगाना है, हो सकता है कि आगे shorting हो, fuse लगाएंगे, तो और भी short हो जाएगा, component, फूरा proper देख लें, sorting और आगे है या नहीं है, तो fuse के बाद सबसे पहले breed आइवोड चेक करेंगे, continuity पर ही, इस तरह से, one by one चेक करेंगे, फिर दो दो AC का point चेक करेंगे, फिर pair में चेक करेंगे, कहीं continuity आना नहीं चीए, इस तरह से, यह breed आइवोड सही है, अब हम MOSFET चेक कर लेंगे, यह देखें, MOSFET भी सही है, इधर डाइवोड लगा है, इधर एक MOSFET लगा है, यह भी सही है, अब यहाँ चेक कर लेंगे, यह TNY IC, इस पर सप्लाई आ रहा है कि नहीं, अगर यह सप्लाई नहीं आता है, तो IC खराब रहता है, तो यहाँ देखें, continuity आ रहा है, यह filter capacitor के positive से direct voltage आती है, 220 से 300,500 volt के असपास, यहाँ पर आपको मिलेगा, अलग-अलग model में, अलग-अलग voltage आती है, तो यह देखें, continuity आ रहा है, तो इस पर input आ रहा है, अगर यहाँ पर एक continuity नहीं आती है, बीच में एक resistance लगी होती है, वो खराब रहती है, और IC आपको change करनी पड़ते TNYIC, तो यहाँ पर सारे component सही है, अभी भी हमें fuse नहीं लगाना है, अभी हमें series में इसको check करना है, series में अगर चल जाएगा, उसके बाद ही fuse लगाएंगे हम, तो हो सकता है कि only इसमें fuse ही खराब हो, और सारे component बच गये हो, नहीं खराब हो, तो ऐसा भी होता है, तो सबसे प कि fuse की जगां पर मैंने बल्ब लगा दिया है, अगर आपके पास series हो, तो आप direct fuse लगा के यहाँ series से voltage दे सकते हैं, तो आपका series बल्ब गलो हो जाएगा, अब मैंने series नहीं बना रखत, मैंने direct fuse की जगां बल्ब लगा दिया है, अगर sorting होगी तो बल्ब continue गलो हो जाएगा, otherwise एक बार off हो के on हो जाएगा, या तो load रहता है, तो एक glow होता है, तो चलिए एक बार इसको check कर लेते हैं, कि एक on होता है, या कहीं और भी sorting है, तो power लगाते हैं एक बार, तो यह देखिया और sorting नहीं है, एक बार हलका सा glow हो के बंद हो गया, अब on करने के लिए एक green और black में short करेंगे, तो यहाँ पर देखिए fan move हो गया है, अब voltage चेक कर लेंगे तो हमें सारी voltage यहाँ पर मिल जाएंगी, यह देखिए इधर light भी अगलो हो रही है, अब आपको voltage चेक करवा देता हूँ, यह देखिए 12 voltage यहाँ पर आएगा, यह देखिए, मीटर में 12 voltage आ रहा है, औ इधर भी सारी voltage आएंगी, 3.3 volt, और इधर 5 volt, तो यह आपने देखा होगा कि इसमें only fuse खराब था, और कोई problem नहीं था इसमें, तो इस तरह से proper diagnose करने का तरीका होता है, और main component पहचानना, हो सकता है कि कई लोग जैसे component चेंज होते हैं, नॉर्मल fuse होता है, पहचान जाते हैं अलग अलग टाइप के fuse भी आते हैं, और चलो हो सकता है कि repair करने वाले ना हो, तो इसलिए पता ना चला हो कि fuse कौन सा है, कैसा है, या problem क्या है, तो यह चीजे होती हैं, तो यह है, आपका इसमें fault था only fuse का, तो मैंने clearly बता दिया और कुछ इसमें problem नहीं थी, तो अगर यह पसंद आया हो, तो like and share जरूर करें, और अगर पूरा अभी तक आपने देखा है वीडियो तो चैनल को subscribe जरूर कर देंगे, बहुत सारी वीडियो हम genuinely जो problem रहती है, उसके साथ लेकर आपके लिए आते हैं, तो मिलते हैं फिर next वीडियो में, यह पूरा वीडियो देखने के अलियो धन्यवाद,